राजधानी nagpur से करीब वाड़ी के इलाके में एक बार फिर तेंदुए ने अपना जलवा दिखाया है, इसलिए नागरिकों में भय का माहौल है और वन विभाग हाई अलर्ट पर है। nagpur अमरावती हाईवे पर घनी आबादी वाले वाड़ी इलाके में पहले भी कई बार तेंदुओं को देखा जा चुका है। कई लोगों ने रात के समय पास के एमआईडीसी में तेंदुआ देखा था, लेकिन अब तेंदुआ घनी आबादी वाले अंबेडकर नगर इलाके के बेहद करीब देखा गया है। वाड़ी क्षेत्र में 1 दिसंबर को शाम छह बजकर लगभग तैंतीस मिनट के दरमियान और फिर शाम छह बजकर अड़तीस मिनट के दरमियान एक बड़े इलाके में सीसीटीवी में एक तेंदुआ कैद है। सीसीटीवी फुटेज में तेंदुआ पहली बार इलाके में घनी झाड़ियों से गुजरते हुए दिखाई दे रहा है। वाड़ी क्षेत्र के लिए वन विभाग के अधिकारियों ने दिसंबर की शाम सीसीटीवी में इलाके में तेंदुए देखे जाने की पुष्टि की है। स्थिति की गंभीरता को देखते हुए वन विभाग ने विशेष रूप से 30 कर्मियों को क्षेत्र में तैनात किया है और एक विशेष कैमरा ट्रैप भी लगाया है। वन के अनुसार विभाग के सूत्रों के अनुसार तेंदुए को कैमरे में कैद कर लिया गया है और इलाके में उसकी मौजूदगी को सील कर दिया गया है। वन विभाग के सूत्रों ने सुझाव दिया कि तेंदुआ वाड़ी की घनी आबादी से विपरीत दिशा में यानी एमआईडीसी की ओर बढ़ गया होगा। उस इलाके में हजारों लोग रहते हैं, इसलिए शाम के समय भी इलाके में तेंदुए की मौजूदगी लोगों में खौफ पैदा कर रही है। अभी चिंता करने की जरूरत नहीं है। सीसीटीवी कैमरे में तेंदुए को पांड्राबुड़ी जंगल की ओर जाते देखा गया, इसलिए अभी स्थिति खतरनाक नहीं है। वन विभाग के जवान गश्त कर रहे हैं। INBCN NEWS के लिए वाड़ी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।